हेलो बच्चों, कैसे हैं आप लोग? बढ़िया एकदम मज़े में? जी हाँ, मेरा नाम है nazim beg और welcome back in trigno classes, जो कि हमारा और आपका बहुत अच्छा सा एक चैनल जिसमें बच्चा हम लोग आज पढ़ने वाले हैं class 10th का एक और सेशन जो कि बेस्ड होगा Pythagoras theorem और similarity of triangle के कॉन्सेप्ट पर। जी हाँ, सारे के सारे mcqs होंगे और बहुत मजा आने वाला है। बच्चा लोग, अगर आपको case study की रिक्वायरमेंट है तो मैंने case study में वीडियो कर दी है, आप लोग देख सकते हैं इस चैप्टर की। जी हाँ, आज की लेक्चर स्टार्ट करते हैं। ध्यान दें पहले क्वेश्चन पर, पेन और पेपर निकाल लें। देखें, in the given figure triangle ABC similar है पी क्यू आर के, मतलब ये फिगर में triangle सिमिलर है, आपको गिवन है। Then value of y plus z, तो कह रहे हैं y प्लस जेड की वैल्यू क्या होगी, y और z की वैल्यू क्या। अब इस क्वेश्चन को बच्चा करने के लिए हमारे पास दो ऑप्शन है। नंबर वन, या तो कोई ऐसा लॉजिक क्रिएट करें बच्चा हम कि y प्लस जेड आ जाता हो, अदरवाइज हम y को इंडिविजुअल फाइंड कर लें, z को इंडिविजुअल फाइंड कर लें और दोनों को प्लस कर दें। ठीक है बच्चा, तो सबसे पहले स्टार्ट कैसे करना है क्वेश्चन उसको समझते हैं कि सिमिलर दिए गए हैं तो similarity का कॉन्सेप्ट यूज कर रहे हैं। क्या करस्पॉन्डिंग साइड्स का रेशियो इक्वल होता है। जी हाँ, तो जरा बताएँ कि triangle अगर सिमिलर हैं तो करस्पॉन्डिंग कैसे लिखे जाते हैं, कैसे लिखे जाते हैं बच्चा? अगर इस triangle का मैंने ए बी ले लिया तो इसके करस्पॉन्डिंग साइड क्या है बच्चा, पी क्यू। इस triangle के करस्पॉन्डिंग क्या है बेटा, पी आर, सॉरी साइड के A C upon P R. Similarly B C के करस्पॉन्डिंग क्या है बच्चा, B C corresponding Q R. मेरी बात समझ पाए? करस्पॉन्डिंग लिखना आता है। देखें ए बी कितना है बच्चा लोग, ए बी मेरे पास है जेड का और पी क्यू थ्री का। ए सी कितना है देखें, ए सी है फोर रूट थ्री का, पी आर कितना है बच्चा बाई का, बी सी कितना है बच्चा एट का, क्यू आर कितने का सिक्स का। क्या इतनी बात समझ पाए? देखा बच्चा, अब जेड भी इंडिविजुअल फाइंड कर लेना है और वाई भी इंडिविजुअल फाइंड कर लेना है, ठीक है, फिर दोनों प्लस कर देंगे। तो वाई को अकेला फाइंड करने के लिए एक बार हम वाई को और इसको सॉल्व कर लेंगे, सिमिलरली इसको और इसको सॉल्व कर लेंगे बच्चा हम। सॉल्विंग Z upon three equal eight by six. देखो थ्री टू जा सिक्स, टू फोर जा एट, इक्वल साइन अगर लगा है तो नीचे वाले कैंसिल हो जाते हैं बच्चा, ठीक है, याद रखें। तो z आया फोर का। अब देखते हैं इसको फाइंड करना है। Solving four root three upon y equal eight by six. देखें फोर टू जा एट, टू वन जा टू थ्री जा, तो रूट थ्री अपॉन बाई बचा बच्चा, इधर बचता है वन अपॉन थ्री, तो three root three equal y बन जा बाई। क्या मेरी बात समझ पाए? कोई प्रॉब्लम किसी को? क्या किया, इसको और इसको सॉल्व कर लिया, इसको और इसको सॉल्व कर लिया, ठीक है, कोई दिक्कत किसी को? ठीक। अब चाहिए क्या था, y plus z. Now y plus z will be what, y कितना थ्री रूट थ्री और z, z कितना बचा फोर। देखें three root three plus four, question finish. कौन सा ऑप्शन? ऑप्शन नंबर सेकंड। आया समझ? कोई दिक्कत? क्या किया, बस सिमिलर दिए गए थे, similarity यूज कर ली, क्वेश्चन फिनिश। बच्चा याद रखें क्वेश्चन का एक मूव क्वेश्चन फिनिश हो जाता है, बस एक मूव आपका सही होना चाहिए, ठीक, नोट कर लें। नेक्स्ट क्वेश्चन करते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन बच्चा क्या बोला गया है, देखें इन फिगर डायग्राम गिवन हो गया, C B parallel Q R, C B parallel Q R, C A parallel P R, C A parallel P R, A Q twelve centimetre का, ए क्यू ट्वेल्व का, A R twenty, A R twenty, P B और सी क्यू इक्वल है फिफ्टीन के, पी बी और सी क्यू इक्वल है फिफ्टीन के। तो हमसे कहा गया है length of P C, P C की लेंथ क्या होगी, बताएँ बच्चा। चलो मैं एक ऑप्शन देता हूं आपको कि ये बताएं ये क्वेश्चन किससे होगा, पाइथागोरस से होगा, बीपीटी से होगा, कन्वर्स ऑफ बीपीटी से होगा या similarity से होगा। ठीक है बच्चा, समझ आया ऑप्शन? बताएं कमेंट बॉक्स में बताएं, मैं करूं? ठीक, मैं करता हूं। देखें ध्यान से बच्चा, मैंने क्या बोला था बीपीटी वाली क्लास में, कभी भी साइड्स पैरेलल दिखाई दें तो एक बार बीपीटी थ्योरम पर ध्यान जरूर जाना चाहिए। ठीक है बच्चा, मैंने बोला था, और वहां मैंने ऐसे क्वेश्चन भी कराए थे जहां बीपीटी देखने में नहीं लग रही थी लेकिन निकल के आती थी। एज इट इज बच्चा यहां होने वाला है। जरा ध्यान से देखें कि दो साइड्स पैरेलल हैं, हम उस साइड को ले रहे हैं जिसका हमारा काम हो जाएगा। हम सी ए को पी आर के पैरेलल ले ले रहे हैं, सी ए को पी आर के पैरेलल वाली साइड यूज कर रहे हैं, यानी कि हम इस triangle को यूज कर रहे हैं बच्चा लोग, जो लगभग लगभग इस तरीके से है, P R Q like this. थोड़ी कर्व होगी बच्चा, ध्यान रखें, triangle है तो स्ट्रेट लाइन होगी लाइक दिस।
हम इस triangle को बाहर ले ले रहे हैं, ऐसा क्यों किया सर, वो क्यों नहीं लिया? देखें क्या ए क्यू गिवन है? जी गिवन है। ए आर गिवन है? हाँ गिवन है, ठीक। ए क्यू भी गिवन है, ए आर भी गिवन है। क्या क्यू सी निकालना है? सी क्यू 15 का दिया है, निकालना क्या है बेटा? देखो पी सी, सिर्फ यही तो बचा, बीपीटी एप्लीकेबल है। बात समझ में आ रही मेरी? बहुत सुकून से, इत्मीनान से, स्लो स्लो कर रहे हैं बच्चा, एक एक बात दिमाग में बैठ जानी चाहिए। देखें आंसर में, since C A parallel P R then using B P T theorem, क्या कहा गया है कि अगर बीपीटी लगती है तो A Q upon A R, A Q upon A R equal होते थे C Q upon C P के, समझे? This upon this, this upon this. देखा ए क्यू कितना भैया 12 का, और ए आर कितने के हैं 20 के हैं, सी क्यू कितने हैं 15 के, और सी पी तो फाइंड ही करना भैया, सर फाइंड तो पी सी करना, अरे बच्चा कोई दिक्कत नहीं, पी सी लिख सी के लिख, सी पी लिख, ओके, maths में सब जायज है। फोर थ्री जा फोर फाइव जा, थ्री वन जा थ्री, थ्री फाइव जा फिफ्टीन, बचा वन अपॉन फाइव, यहाँ बचा फाइव बाई सी पी, तो सी पी बन जा सी पी और फाइव फाइव जा ट्वेंटी फाइव, किसमें दिया सेंटीमीटर में, तो यूनिट सेंटीमीटर। आया समझ बच्चा? कोई प्रॉब्लम किसी को? बहुत बेसिक क्वेश्चन है, ठीक है, नोट। नेक्स्ट क्वेश्चन स्टूडेंट्स, क्या कहा गया है हमसे? Triangle ABC is right angled at C. एक एबीसी नाम का triangle है जो सी पर 90 का है, सी पर राइट है। आगे कहते हैं let BC equals to A, BC जो है वो ए लेंथ का है, C A equals to B, C A B length का है, और A B equals to C, A B जो है सी लेंथ का है। And P be the length of perpendicular from C to A B, C से ए बी पर एक परपेंडिकुलर ड्रॉ किया गया है जिसकी लेंथ है पी, ठीक है बच्चा। अब यहां पर एक क्वेश्चन अराइज होता है कि डायग्राम गिवन रहता है या हमें बनाना पड़ेगा। बच्चे mcqs हैं वैसे तो गिवन रहना चाहिए, नहीं देते हैं तो बहुत बेसिक सा डायग्राम बना लेंगे आप लोग। देन सीपी क्या होगा? CP is equals to, CP क्या है बच्चा? ये और ये, सीपी क्या होगा ये कह रहे हैं बच्चा, ठीक है। देखो स्टूडेंट्स, इसको करने के दो मेथड हैं। नंबर वन, हम इस क्वेश्चन को यूजिंग similarity कर सकते हैं। नंबर टू, राइट triangle का एरिया निकाल कर सकते हैं, ठीक है बच्चा। तो सबसे पहले हम करते हैं एरिया निकाल कर, उसके बाद दूसरा मेथड डिस्कस करेंगे similarity वाला, ठीक है बच्चा। तो तैयार हो जाएं, आंसर करते हैं। देखें ध्यान से, अगर मैं triangle एबीसी में, एबीसी में इसको ले लूं हाइट, तो ये क्या होगा, बेस होगा बच्चा? जी सर बेस होगा। तो इसके हिसाब से area of right triangle half base into height होता था, यानी कि हाफ बेस क्या हो गया बच्चा, ए हो गया। देखें हाइट क्या हुई, ए सी यानी कि बी हो गया। इक्वेशन फर्स्ट, क्या मेरी बात समझ पाए कि अगर मैंने बोला मैं इस एंगल triangle को कंसीडर करता हूं तो ये हाइट होगी, बेस होगा, यानी कि बी सी बेस है तो ए का है, ए सी हाइट है तो बी की है। ठीक है बच्चा, इक्वेशन फर्स्ट। अगर मैं इस triangle को ऐसे कंसीडर करना चाहूं कि इसको हाइट मानूं तो ये बेस होगा। बात समझ पाए मेरी? याद रखें बच्चा, एक लाइन जो 90 का एंगल बनाती है किसी भी triangle में वो हाइट कहलाती है उसकी, और उस, उस हाइट के लिए वो जिस पर फॉल हुई है वो बेस बन जाता है। यानी कि अगर ये 90 है तो ये हाइट होगी, ये बेस होगा। सिमिलरली अगर ये 90 का है तो ये हाइट होगी, ये बेस होगा। मेरी बात समझ पाए? ठीक, अगर ऐसा है अगेन एरिया ऑफ triangle यहां लिख लें बच्चा, भूलेंगे नहीं, area of triangle A B C, same यहां area of triangle A B C half, इस बार बेस मैंने क्या लिया बच्चा, ए बी, और हाइट क्या ली बच्चा मैंने सी डी। तो याद रहे ए बी कितने का है बेटा, सी का, और सी पी कितने का है, हाफ का। इक्वेशन सेकंड, सी डी कितने का है, पी का। अब सेम triangle है, एरिया सेम होगा। फ्रॉम फर्स्ट एंड सेकंड, देखा बच्चा ये चीज इसके बराबर, तो half of A B equal half of C P के, हाफ से हाफ कैंसिल हो गया, A B equals to C P. आया समझ? सर समझ तो आया, ठीक ठाक समझ में आया, मजा नहीं आया, मजा दिलाती है। बहुत ध्यान सुनना बच्चों, याद रखना कभी भी एक 90 की लाइन ड्रॉ हुई है वो triangle राइट हो जाता है, ठीक है, 90 वाला, उसका area half base into height. तो याद रहे वो लाइन जिसे 90 बनाया था वो हाइट बन जाती है, जिस पर बनाया था वो बेस बन जाता है। तो इस triangle का एरिया ऐसे निकाला गया एक बार। फिर मैंने क्या किया, एक 90 का और था एक दूसरी साइड पर, तो उस बार वो बेस है और वो हाइट है, ये बेस है और ये हाइट है, ऐसे राइट triangle है, ठीक है। अच्छा, तो इस पूरे का एरिया कैसे निकलेगा, पूरे का बेस ले लिया, पूरे का हाइट ले लिया। अगर मैं इतना बेस लेता ए से लेकर डी तक और ये हाइट लेता तो सिर्फ इसका मिलता बच्चा मुझे। मैं इतना बेस लेता बी डी और हाइट लेता तो सिर्फ इसका मिलता। मैंने पूरा बेस लिया है इसलिए पूरे का मिला है बच्चा। बात समझ पाए मेरी? कोई प्रॉब्लम किसी को समझ आया? similarity वाला कराऊं या घर ट्राई करेंगे? घर ट्राई करना बच्चा, मजा आएगा, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन करते हैं, एक अच्छा सा क्वेश्चन स्टूडेंट्स और ले आए हम। Triangle ABC is right angle at C, कह रहे हैं triangle एबीसी सी पर राइट एंगल है। अच्छा डायग्राम नहीं दिया बच्चा इस बार, ठीक है।
If P is the length of perpendicular from C to A B, कह रहे हैं जो P है वो परपेंडिकुलर की लेंथ है जो कि C से ए बी पर डाला गया है, and A B and C are the lengths of sides opposites to angle A, angle B and angle C. और ए बी सी एंगल जो है उनके अपोजिट जो साइड है उनकी लेंथ दी गई भैया ए बी सी। तो कह रहे हैं are the lengths of sides respectively, then one upon P square किसके इक्वल है, वन अपॉन पी स्क्वायर किसके इक्वल है। तो सबसे पहले डायग्राम ड्रॉ करते हैं, एक राइट triangle बना लेते हैं, फिर नेमिंग कर देंगे बच्चा उसकी। क्या कहा गया है, राइट triangle कहां पर है, सी पर, तो ये 90 का हो गया। फिर ए बी साइड कह दी बेटा हमने इसको। अब कह रहे हैं सी से ए बी पर परपेंडिकुलर डाला गया है जो कि पी लेंथ का है, सी से ए बी पर परपेंडिकुलर डाल दिया पी लेंथ का। तो उन्होंने कहा है जो एंगल ए के अपोजिट साइड है उसकी लेंथ ए है, बी के अपोजिट बी है और सी के अपोजिट सी है। ये क्या है बच्चा देख लो। तो वन अपॉन पी स्क्वायर किसके इक्वल है, वन अपॉन पी स्क्वायर किसके इक्वल है। बच्चा इसी डायग्राम में बिल्कुल एज इट इज क्वेश्चन में मैंने प्रूफ किया था सीपी इक्वल है ए बी के। आए बात समझ। अब मुझे लाना है पी अपॉन में, वो भी स्क्वायर के साथ, स्क्वायर तो आ ही जाएगा, पहले अपॉन लेके आते हैं, ठीक है बच्चा देखें ध्यान से। क्या हम इसको ऐसे लिख सकते हैं A B upon P, P divide भेज दिया बच्चों मैंने, हर नंबर की मल्टीप्लाई वन होता है, यहां भी मल्टीप्लाई वन होगा, ए बी डिवाइड में आ जाएगा, यानी कि C upon A B equal one upon P के। समझ आई मेरी बात? क्या किया मैंने, ए बी के मल्टीप्लाई में डिवाइड लेगा बेटा पी को, फिर दिखाया मैंने वन मल्टीप्लाई में, ए बी डिवाइड में आया। अब मुझे लाना है square, squaring both side, squaring both side, तो ऐसा स्क्वायर कर दिया बच्चा मैंने, कोई फर्क पड़ा नहीं पड़ा। अब कुछ ऐसा आंसर लाना है बच्चा, किसी आंसर में सी आया है नहीं आया है, मतलब सी को करना है एलिमिनेट, खत्म करना है सी को। कैसे करते हैं देखा ध्यान से, जरा ध्यान से देखें बच्चा लोग, बहुत मजा आने वाला है। क्या सी हाइपोटेन्यूज है बच्चा इसका? हाँ है। तो ए सी बी में Pythagoras theorem लगा रहा हूं मैं, 90 का एंगल था, यूजिंग पाइथागोरस, किसमें, ए बी सी में, यूजिंग पाइथागोरस। क्या कह रही है बच्चा, ए सी का स्क्वायर प्लस बी सी का स्क्वायर बराबर होगा ए बी का स्क्वायर, यानी कि परपेंडिकुलर का स्क्वायर प्लस बेस का स्क्वायर इक्वल हाइपोटेन्यूज का स्क्वायर। ठीक है बच्चा, बात समझ में आ रही है? देखा ए सी कहाँ है, ए सी है बच्चा बी का स्क्वायर, बी सी कहाँ है, ए का स्क्वायर, बराबर ए बी क्या है बच्चा, सी का स्क्वायर। मतलब हम सी को कुछ ऐसा लिख सकते हैं, देन पुटिंग, तो one upon P square equal A square plus B square upon A square B square. Match हुआ आंसर? ये तो कोई मैच ना हुआ, अभी मैच करना है सर, मजा आने वाला है। देखें ध्यान से, ए स्क्वायर के लिए इसको अलग ब्रेक करना बच्चा मैं, बी स्क्वायर के लिए इसको अलग ब्रेक करना बच्चा मैं, समझे मेरी बात? इसके लिए अलग ब्रेक कर दिया और इसके लिए अलग ब्रेक कर दिया। क्या ए स्क्वायर से A square cancel, B square से बी स्क्वायर कैंसिल, क्या बचता है वन अपॉन बी स्क्वायर, इधर बचता है वन अपॉन ए स्क्वायर। क्या अब मैच हुआ? जी सर अब मैच हुआ। कौन सा वाला हुआ? ये वाला हुआ। वो तो ए स्क्वायर पहले, उसको कोई दिक्कत ना। अच्छा प्लस में हम आगे पीछे कर सकते हैं, फाइव प्लस टू भी सेवन होता है, टू प्लस फाइव भी सेवन होता है, प्लस में हम आगे पीछे लिख सकते हैं। ठीक है, समझ आया? डायग्राम नहीं दिया था, मैंने बनाया। उसके बाद सिर्फ और सिर्फ एक मूव इंपॉर्टेंट, सी फाइंड करना और यहाँ से पुट करना, उसको ब्रेक करना। बाई क्वेश्चन में कुछ नहीं बचा, बोर्ड में आए हुए क्वेश्चन है बच्चा ये, इससे पहले वाला भी आ चुका है बेटा, ये भी आ चुका है। ठीक है, तो याद रखें, मजेदार तरीके से सीखते रहें, मजा लेते रहें और नोट करते रहें। नेक्स्ट क्वेश्चन स्टूडेंट्स, क्या कहा गया है? In the given triangle P Q R, मतलब पी क्यू आर एक triangle गिवन है, एंगल क्यू पी आर 90 का है, क्यू पी आर 90 का है और पी क्यू 24 का है एंड क्यू आर 26 का है। And in triangle P K R, P K R में के 90 का है और के आर 8 का है। तो कह रहा है पी के की लेंथ क्या है, पी के की लेंथ क्या है? सर पी के तो 5 से 6 फुट के होंगे। कौन पी के? आमिर खान सर। अरे नहीं बच्चा, यहाँ पी के तुम्हारे triangle के हैं, उसे फाइंड करो, उनको छोड़ दो भैया, वो तो सुपरस्टार हैं, अब तुम सुपरस्टार बन जाओ बेटा। ठीक है, पढ़ें, ठीक पढ़ते हैं, देखें ध्यान से जरा। पी के आर, पी के लेंथ निकालना है बच्चा, 90 का एंगल है, देखो 90 का एंगल है और अगर लेंथ निकालना है तो दो ऑप्शन रह जाते हैं बच्चा, हम एरिया ऑफ triangle यूज करें या पाइथागोरस यूज करें। <coughs> क्या बोला मैंने, कभी भी 90 के एंगल हैं और साइड को फाइंड करना है तो लगभग लगभग चांस रहते हैं बच्चा Pythagoras theorem यूज करने के। ठीक है, तो सबसे पहले तो अगर इसको फाइंड करना है, अगर इसको फाइंड करना है, ये गिवन है तो ये भी गिवन होना जरूरी थी <clears throat> जो कि नहीं दी गई है। तो अगर मैं पी आर साइड को फाइंड कर लूं तो मेरा काम हो जाएगा। अब पी आर साइड को फाइंड करने के लिए जरा ध्यान से देखें बच्चा लोग, क्या ये कहानी दी गई है तुम्हें कि भैया एक triangle और 90 का दिया गया है, देखें क्यू पी आर, जे पी जे क्यू जे आर 90 के हैं, 24 के हैं, 26 के हैं। तो पहले इसमें लगा लो पाइथागोरस और फाइंड कर लो पी आर, जो कि आना चाहिए 10 की। ठीक है, अच्छा मैंने क्या बोला, पी आर फाइंड करना। पी आर फाइंड करने के लिए मैं इस triangle में लगाने वाला हूं पाइथागोरस। कैसे लगाऊंगा देखें, क्या क्यू आर का स्क्वायर इक्वल होगा पी क्यू का स्क्वायर प्लस पी आर का स्क्वायर?
याद रखें बच्चा 90 के सामने हमेशा हाइपोटेन्यूज, बची साइड्स बेस और परपेंडिकुलर। तो क्यू आर कितने का है? 26 का स्क्वायर, पी क्यू कितना स्क्वायर, पी क्यू कितना बच्चा देख 24 का स्क्वायर प्लस पी आर का स्क्वायर। देखो ये 676 माइनस मिला 576 पी आर का स्क्वायर कितना बचा बच्चा? 100। बच्चा स्क्वायर याद कर लेना, ये रूट में जाता है बच्चा लोग, यानी कि 10 सेंटीमीटर। पी आर आए हमारे 10 सेंटीमीटर के, यानी कि ये हुए 10 सेंटीमीटर। अगर ये 10 के हैं, ये 8 के हैं, तो ये 6 के आएंगे। क्वेश्चन फिनिश। कैसे देखें, के आर का स्क्वायर प्लस पी के का स्क्वायर किसके बराबर? पी आर के स्क्वायर के बराबर। यहां पाइथागोरस लगाई बच्चा मैंने। के आर कितने का है? 8 का स्क्वायर, पी के का स्क्वायर फाइंड करना है। ये कितना भैया? 10 का स्क्वायर। ये माइनस में ले चलो बच्चा, पी के का स्क्वायर बराबर 10 का स्क्वायर 100, 8 का स्क्वायर 64, 36 बचा बच्चा, और पी के हमारे पास 6 सेंटीमीटर का आया। हमने उसको स्क्वायर बना दिया, मेरी बात समझ पाए? पी के 6 सेंटीमीटर का आया, पी के पी के पी के पी के कितने के? 6 सेंटीमीटर, यहां छुपे बैठे हैं। आए बात समझ? नोट। एक और क्वेश्चन करते हैं बच्चे हम। क्या कहा गया हमसे? The lengths of diagonals of a rhombus are 10 centimeter and 8 centimeter. एक रोम्बस है, उसके दो डायगोनल्स की लेंथ दी गई है बच्चा, एक 8 की और एक 10 की। अब कह रहे हैं हमसे what will be the length of side of rhombus, तो रोम्बस के साइड की लेंथ क्या होगी? बच्चा रोम्बस के साइड की लेंथ कैसे फाइंड करना है, ध्यान सुने। इसके लिए एक छोटा सा लॉजिक कि बस एक पॉइंट याद रखें, क्या नोट पॉइंट करके याद रखें, diagonals of a rhombus bisects at 90 degree. अगर ये पॉइंट याद है, क्वेश्चन में कुछ नहीं है बेटा, वीडियो स्किप कर सकते हैं। अगर ये पॉइंट याद नहीं है तो वीडियो देखें बेटा, ठीक है। क्या करना है, 90 का है, अब क्या होगा, बाइसेक्ट कर रहे हैं, मतलब क्या हुआ कि अगर एसी मेरा 10 का है और बीडी मेरा 8 का है, देन ओए कितने का होगा, 5 का, और ओडी कितने का होगा बच्चा, 4 का। बाइसेक्ट का मतलब क्या है, आधा आधा कर दें बच्चा, ओडी कह लो या ओबी कह लो, ठीक है। तो मैं ओबी लिख देता हूं, अच्छा लगता है लिखने में। अब अगर ये 5 का है, ये 4 का है, तो ये क्या बना 90 के सामने का, जल्दी बोले बहुत तेजी में, हाइपोटेन्यूज बना सर। पाइथागोरस लगेगी? बिल्कुल लगेगी सर, लगाते हैं पाइथागोरस। तो ए बी का using Pythagoras, using Pythagoras theorem, A B का स्क्वायर इक्वल ओ ए का स्क्वायर प्लस ओ बी का स्क्वायर। क्या बोला बच्चों मैंने, दोनों साइड मिल गई, 90 का एंगल है, क्या लगी पाइथागोरस। कैसे लगी देखें, ए बी का स्क्वायर इक्वल ओ ए का स्क्वायर प्लस ओ बी का स्क्वायर। देखें ए बी कितना निकालना है, ओ ए कितना 5 का स्क्वायर, ओ बी कितना 4 का स्क्वायर। ये स्क्वायर रूट ना ले भैया इधर, ठीक सर। 5 का स्क्वायर 25, 4 का स्क्वायर 16, रूट के अंदर कितना आया 41। कोई आंसर मैच हुआ सर? कोई मैच ना हुआ। देखो ध्यान से बच्चा, अब इसको एग्जैक्ट निकालना नहीं है हमें, क्योंकि हमारा सब्जेक्टिव पेपर नहीं है, MCQ तुक्का भी हमारा काम करे। कैसे 41 है, 6 का स्क्वायर 36, तो इस 6 के बाद आना चाहिए, जी हाँ आना चाहिए। 6 के बाद वाले कितने ऑप्शन, सिर्फ एक ऑप्शन, तो क्वेश्चन फिनिश। अगर मोर देन वन ऑप्शन होता तो हम इसे सॉल्व करते बच्चा, अभी नहीं तो ऐसे कर दिया, समझे क्या करा मैंने। 41 जो था 6 के स्क्वायर से बड़ा नंबर है, क्योंकि 6 का स्क्वायर 36 है और यह है 41, 6 के स्क्वायर से बड़ा नंबर। तो हमने क्या किया बेटा, डायरेक्ट बड़ा नंबर लगा दिया। आए बात समझ, नोट कर लें, एक अच्छा क्वेश्चन और करते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन स्टूडेंट्स, क्या बोला गया, a boy is trying to catch a fish sitting at a height of 12 metre surface of water. एक लड़का मच्छी मारने गया बच्चा, मछली मारने गया और कहां बैठा है, पानी की सरफेस से 12 मीटर की हाइट पर, पानी की सरफेस से 12 मीटर हाइट पर। ऐसा कैसे हो सकता था? अरे बेटा हो जाता है, फरस फरस पड़े रहते हैं तो बैठ जाते हैं आराम से, ऐसे कर मच्छी मारते थे, ऐसे कर यूं ऐसे करके ऐसे बैठ गया बड़ा आराम से, इत्मीनान से ऐसे बैठा यूं कर लिया, कहीं मारी मच्छी। तो क्या कहा गया, एक लड़का वाटर सरफेस से 12 मीटर की हाइट पर बैठा हुआ है, मान लिया जाता है कि वाटर सरफेस ये है। अब लड़का कहाँ बैठा है भैया, 12 मीटर की हाइट पर, मतलब ये 12 मीटर हो गए और लड़के बैठ गए यहां पर जाके। बताओ अगर गिर गए तो डूब जाएंगे जी, तैरना आता होगा सर उसको। अच्छा था। A big fish is at a horizontal distance of 5 meter from him. अब कह रहे हैं उस लड़के से हॉरिजॉन्टल डिस्टेंस पर 5 मीटर पर एक मछली है। तो सर मछली यहां पर है? अरे बच्चे तो हवा है, पानी तो यहां पर है, मच्छी यहां कहां हुई? मछली तो यहां पर होगी भैया, यहां पर। बात समझ में आई? तो इससे हॉरिजॉन्टल डिस्टेंस 5 मीटर पर वो मछली, वो फिश है। क्या आप समझ पाए? ये किसकी लोकेशन है बच्चा? फिश की। और ये किसकी लोकेशन है बच्चा? बॉय की। आए बात समझ? हाँ सर समझ आई बात। तो कह रहे हैं what should be the length of his string to get fish. तो कह रहे हैं उस मछली मारने वाले लड़के की स्ट्रिंग की लेंथ क्या हो। स्ट्रिंग समझ रहे हैं? हाँ वो ऐसे कर मारते हैं सर, फंस के आती है। हाँ भैया भाई, जिसको हम देसी भाषा में बंछी कहते हैं। हाँ सर, उसको कैसे निकाला जाए सर? वॉट बंछी? अरे बेटा भाई फिशिंग रॉड बंछी कहलाती है। अच्छा सर उसको निकाल। अब समझे ध्यान से बेटा, इंटरेस्टिंग क्वेश्चन है कि लड़का यहाँ बैठा, मछली यहाँ बैठी, स्ट्रिंग तो ये आएगी, सॉरी सॉरी थोड़ा ज्यादा आएगी, यही तो आएगी स्ट्रिंग बच्चा। हाँ सर यही आएगी स्ट्रिंग। तो क्या लगेगा पाइथागोरस, क्योंकि हमेशा पता है कि ग्राउंड के साथ कोई भी चीज परपेंडिकुलर खड़ी होती है। तो ये तो ट्रिपलेट याद होगी, बारह का स्क्वायर एक सौ चवालीस, पांच का स्क्वायर पच्चीस, एक सौ चवालीस और पच्चीस वन सिक्सटी नाइन का स्क्वायर थर्टीन, यानी कि क्वेश्चन फिनिश, थर्टीन आंसर आया। अरे लिख के कर लो, लो बारह का स्क्वायर प्लस पाँच का square equals to this distance, जो कि हमारी स्ट्रिंग की डिस्टेंस है बेटा, उसका स्क्वायर कर दिया। यहाँ one four four twenty five का रूट हो गया बच्चा स्ट्रिंग। मेरी बात समझ पाए? यहाँ लिख लो स्ट्रिंग, अगर डाउट रहता हो तो लो भैया स्ट्रिंग लिख लिया। ठीक है भैया, कितना बचा? वन सिक्स नाइन बचा, which is what length of string का रूट, यानी कि थर्टीन आंसर। आया बात समझ? मजा आया क्वेश्चन में? ठीक है बच्चा, नोट कर लें। ठीक है students, last question of the day, जो कि बड़ा अच्छा क्वेश्चन है, देखें स्टार्ट करते हैं। A ladder 15 metre long reaches a window. एक लैडर जिसको सीढ़ी कहा जाता है वो 15 मीटर लॉन्ग है, reaches a window which is 12 metre above the ground. करें एक लैडर को लगाया बेटा मैं खिड़की पे, जो खिड़की ग्राउंड से 12 मीटर की हाइट पर है। तो फर्स्ट ऑफ ऑल हमने बनाया ग्राउंड और एक लगाई खिड़की यहां पर 12 मीटर की हाइट पर, विंडो लगा ली बेटा हमने। Above the ground on one side of street, street के वन साइड पर, तो हमने इसको स्ट्रीट कह देना बच्चा, ठीक है। ये स्ट्रीट है हमारी और ये हमारी विंडो है 12 मीटर की हाइट पर। आगे कहा गया है keeping its foot at the same point the ladder is turned to the other side of street. आगे क्या कहा गया है, keeping its foot at the same point the ladder is turned to the other side of street to reach a window 9 metre high. मतलब क्या कहा गया कि इस विंडो के लिए जहां पर भी इस लैडर, मतलब क्या कहा गया, इस विंडो पर पहुंचने के लिए सीढ़ी यानी कि लैडर को जहां पर भी लगाया गया, सपोज यहां से लगाया गया लैडर ये, तो कह रहे हैं इसके इस पॉइंट को फिक्स रख के, इस पॉइंट को फिक्स रख, keeping the its foot at the same point, इसके पैरों को, इसके फुट को सेम पॉइंट पर रख के सीढ़ी को टर्न कर दिया, घुमा दिया बच्चा, घुमा दिया। कहां के लिए, to the other side of street to reach a window 9 metre high. दूसरी तरफ घुमाया ताकि वो 9 मीटर ऊंची हाइट की एक दूसरी विंडो पर पहुंच जाए बच्चा। सीढ़ी तो वही रही है 15 मीटर की, तो ये ग्राउंड से 9 मीटर, ये ग्राउंड से 12 मीटर, ये 15 का, ये 15 का, ठीक है बच्चा, बात समझ पाए। तो कहना था width of street if length of ladder 15, अगर लेंथ ऑफ लैडर 15 किया है तो स्ट्रीट की विड्थ क्या होगी। स्ट्रीट कौन सी बच्चा, ये पूरी स्ट्रीट है, याद रखें ये पूरी वाली, कहीं जी समझ बैठे, पूरी स्ट्रीट है बच्चा, नाम दे दो A B C D E. क्या मेरी बात समझ पाए, क्या डायग्राम समझ पाए?
कोई डाउट है बच्चा? देखें क्या ये 90 का होगा? हाँ सर होगा, ये भी 90 का होगा, क्योंकि हमेशा विंडो जो होती है ग्राउंड के साथ परपेंडिकुलर लगाई जाती है। कहीं ये 90 ना कर दियो या सीढ़ी तिरछी लगाई जाती है। तो हमारा काम है डी बी डी फाइंड करना। कैसे करें? हम सी डी को अलग फाइंड कर लें, बी सी को अलग फाइंड कर लें। ठीक है बच्चा, मैंने क्या बोला, बी डी फाइंड करने के लिए सी डी को मैंने अलग फाइंड करा, बी सी को मैंने अलग फाइंड करा, फिर दोनों को प्लस कर दिया, मेरा काम फिनिश। तो first of all we have to find C D and B C separately, then we will add up. देखें using Pythagoras theorem in triangle C D E, C D E में आ रहा है बच्चा, हम देखा क्या सी ई का स्क्वायर बराबर होगा डी ई का स्क्वायर प्लस सी डी का स्क्वायर, परपेंडिकुलर और बेस का स्क्वायर बराबर दिस। देखें सी ई पंद्रह का स्क्वायर, डी ई कितना बच्चा नौ का स्क्वायर, सी डी कितना फाइंड करना है, ये two two five minus eighty one, square बन गया रूट बच्चा। समझ आया क्या किया बच्चा मैंने? चलो थोड़ा आराम आराम स्लो स्लो थोड़ा डिटेल में कर लेते हैं। इसको स्क्वायर लगा दिया, इसका माइनस इसको इधर ले आया बेटा, कितना बचा वन फोर फोर, स्क्वायर का रूट बन गया बच्चा, कितना बचा ट्वेल्व, यानी कि सी डी आया ट्वेल्व मीटर का। सिमिलरली हम बी सी फाइंड कर बेटा यहाँ से देखो, यहाँ पंद्रह नौ थे, यहाँ पंद्रह बारह, तो यहाँ नौ का आ जाएगा। देखो लॉजिक देखो, बारह नौ बारह नौ, बात समझ में आ रही मेरी? कोई दिक्कत है किसी को? तो बारह प्लस नौ कितना हो गया, तो बी डी कितना हुआ बारह प्लस नौ, यानी कि इक्कीस मीटर। बात समझ में आई मेरी? कोई प्रॉब्लम किसी को? ये डायरेक्ट समझ में आ गया कैसे कर लिया बेटा मैंने? ट्रिपलेट देखा बारह नौ पंद्रह, तो पंद्रह बारह नौ ट्रिपलेट है। आया बात समझ? आज की वीडियो बच्चा यहीं खत्म करते हैं। अगर कोई डाउट है तो कमेंट बॉक्स तैयार है, अदरवाइज मिलते हैं अगली वीडियो में। ठीक।